बहुत दूर एक बहुत गहरे नीले समुंदर में एक मछली रहती थी। ये कोई मामूली मछली नहीं थी, वो समुंदर की सबसे सुंदर मछली थी। लेकिन कैसे? उस मछली के शरीर पर बहुत सारे रंग बिरंगी शल्क थे, बैंगनी, नीला, हरा और चमकता हुआ चमकीला सफेद रंग भी। सब मछलियां उसे इंद्रधनुष मछली के नाम से बुलाते थे। जैसे इंद्रधनुष में बहुत सारे रंग हैं, वैसे ही इंद्रधनुष मछली भी रंगीन थी। आज हम इसी मछली की कहानी सुनेंगे जिसका नाम है इंद्रधनुष मछली। और आज उसके साथ हम भी समुंदर के नीचे की रंगीन दुनिया की सैर करेंगे। इस कहानी के लेखक है मार्कस फिस्टर। इंद्रधनुष मछली को अपने ऊपर बहुत घमंड था कि वो बहुत सुंदर है और किसी और मछली के पास उसकी तरह इतने रंग बिरंगी शल्क नहीं है। जब भी इंद्रधनुष मछली समुंदर में तैरती थी तो बाकी मछलियां उसे बुलाती थी, इंद्रधनुष मछली आओ हमारे साथ खेलो। अरे इंद्रधनुष मछली हमारे साथ खेलो ना। लेकिन वो किसी के साथ भी खेलना नहीं चाहती थी क्योंकि उसे लगता था वो सबसे सुंदर और सबसे अलग है। एक बार एक छोटी सी नीली मछली इंद्रधनुष मछली के पास गई। छोटी नीली मछली ने उससे कहा, तुम कितनी सुंदर हो, तुम्हारे पास कितने रंगीन शल्क है। ये जो तुम्हारे चमकीले सफेद रंग के शल्क है, ये मुझे बहुत पसंद है। क्या तुम मुझे अपना एक चमकीला सफेद शल्क दोगी? आप लोगों को क्या लगता है, क्या इंद्रधनुष मछली नीली मछली को अपने शल्क देगी? हम्म। इंद्रधनुष मछली ने कहा, तुम छोटी सी मछली अपने आप को क्या समझते हो? मैं तुम्हें कुछ भी नहीं दूंगी। इंद्रधनुष मछली की ये बात सुनकर वो छोटी सी मछली बहुत उदास हो गई और वो वहां से चली गई। फिर छोटी नीली मछली ने बाकी मछलियों को बताया कि इंद्रधनुष मछली ने उससे क्या कहा है।
बाकी मछलियों ने भी कहा कि उन लोगों के साथ भी वो ऐसा ही करती है। धीरे धीरे सभी मछलियों ने इंद्रधनुष मछली से दूर रहना शुरू कर दिया। कोई उसके साथ खेलना नहीं चाहता था, कोई उससे बात नहीं करना चाहता था। जैसे ही वो आती, बाकी मछलियां वहां से चली जाती। इंद्रधनुष मछली को बाकी मछलियों का ये बर्ताव बहुत बुरा लगने लगा। कोई मेरे साथ क्यों नहीं बात कर रहा है? कोई मेरे साथ खेलने को नहीं कह रहा है, क्यों? ये सोचते हुए वो एक नारंगी रंग की तारा मछली के पास गई और कहने लगी, तारा मछली, ओ तारा मछली, तुम मेरी एक मदद करो ना। मैं इतनी सुंदर और रंगीन हूं, पर कोई मेरे साथ खेलना नहीं चाहता है, ऐसा क्यों? तारा मछली ने कहा, मुझे नहीं मालूम। अगर तुम्हें जवाब चाहिए तो दूर एक गुफा है, उस गुफा में एक बड़ा सा लाल रंग का केकड़ा रहता है। इंद्रधनुष मछली तैरते तैरते उस गुफे के पास पहुंची और उसने केकड़े को आवाज लगाई, सुनो सुनो, कोई है क्या? तो अंदर से एक केकड़ा बाहर आया। उसने आकर कहा, मैं तुम्हारे बारे में सब कुछ जानता हूं। तुम दुखी हो ना, और तुम किसी के भी साथ मिलकर नहीं रहते हो और ना ही खेलते हो। इंद्रधनुष मछली थोड़ा सा घबरा गई। फिर केकड़ा ने बोला, मेरी एक बात ध्यान से सुनो। आज के बाद तुम्हें अपनी सब चीज अपने दोस्तों के साथ बांटनी होगी। ये जो तुम्हारे ऊपर शल्क है ना, ये भी तुम्हें बाकी मछलियों के साथ बांटना होगा। ये बोलकर केकड़ा गुफा के अंदर चला गया। बहुत सोचने के बाद इंद्रधनुष मछली उस छोटी सी नीली मछली के पास गई और उससे जाकर पूछा, तुम्हें मेरा एक चमकीला सफेद शल्क चाहिए था ना? तो उस छोटी सी नीली मछली ने कहा, हाँ चाहिए तो था। इंद्रधनुष मछली ने अपना एक छोटा सा शल्क निकालकर नीली मछली को दे दिया। जानते हो एक छोटा सा शल्क पाकर उस नीली मछली ने क्या किया? वो इतना खुश हुई, इतना खुश हुई कि वो नाचने लगी।
छोटी नीली मछली शल्क लगाकर बाकी सब मछलियों के पास झूमते हुए गई और कहने लगी कि देखो, मेरे पास भी एक चमकीला सफेद रंग का शल्क है। वो बहुत खुश थी। उसे देखकर इंद्रधनुष मछली भी बहुत खुश हुई और सोचने लगी कि अरे वाह, इतना छोटा सा शल्क पाकर ये छोटी मछली कितनी खुश हुई। फिर उसने सबसे कहा, किसी और को भी मेरा चमकीला सफेद शल्क चाहिए? ये सुनकर बाकी सब मछलियां भी कहने लगी, हाँ हाँ, मुझे भी चाहिए। फिर इंद्रधनुष मछली ने एक एक चमकीला शल्क उन मछलियों को बांट दिया। अब वो सब बहुत खुश थे। आपको कैसी लगी ये कहानी? आप लोगों को क्या लगता है कि इंद्रधनुष मछली खुश हुई होगी?